निकिता हत्याकान में फास्ट्रेक कोर्ट के जद सर्ताज बस्ताड़ा ने अपना फैसला सुना दिया है आपको बता दे कि निकिता हत्याकान में अदालत ने दोनों दोशी तोसीफ और रेहान को आजीवन कारावास की सजा सुनाई है अदालत का ये फैसला आज यानि शुकरवार को तीन बच कर पेंतालिस मिनट पर सुनाए गया है फरीदाबाद कोर्ट में निकिता हत्याकान मामले में जजज सर्ताज बस्ताड़ा का ये अंतिम फैसला भी है चुकि उनका ट्रांसफर हो गया है बता दे कि 24 मार्च को जजज ने आरोपी तोसीफ और रहान को दोशी करा दिया था बता दे चले कि 26 अक्टूबर 2020 को दिन दहड़े कार सवार दो पदमाशों ने मिल्क प्लांट रोड पर अगरवाल कॉलिच से परिक्षा दे कर लोट रही बीकॉम फाइनल एर की चात्रा निकिता तोमर की गोली मारकर हत्या कर दी थी लहुलुहान हालत में उसे पास की नीजिय अस्पताल ले जाया गया जहां डॉक्टरों एमरत खोशित कर दिया था हत्या के बाद में भागने में भी कामयाब रहे थे यहां यह भी बताते चले कि 24 मार्च को फरिदाबाद में चर्चित निकिता हत्याकान के तीनों आरोपियों को कोर्ट में पेश किया गया था जहां पर अदालत ने फैसला सुनाते हुए मुक्या आरोपि तोसीफ और उसके सहीयोगी रहान को दोशी करार दिया था वही हथियार मुहिया कराने वाले तीसरे आरोपि को कोर्ट ने बरी कर दिया था अज 26 मार्च को दोनों दोश्यों को आज जीवन कारावास की सदा सुनाई गई है वर्डिक जो आया है उसके हम रिस्पेक्ट करते हैं बट वी आर नोट सैटिसफाइड विद जजज्मेंट तो डेफिनेटली ऐज़ा मैट राइट है तो कि उसका कि हम हायर कोट में अपील करेंगे अपने जो फैक्ट्स हैं जो अपने इक स्ट्रॉंग के डिफेंस हमने स्टार्टिंग से प्रोवाइड किया था इसमें और हमने यह चीज़ अन्षोर की थी कि एवन आफ्टर काफी थ्रेट्स तक आई थी स्टार्टिंग में भी उसके बद मेरे को हाई कोट में अप्लिके कैसर रइस्टर हुआ था। उसके बाद सेही विफॉर य। ते पर नाउंसमेंट टेजमेंट एक स्टेटमेंट आई जा रही थी किसमेए फांसी होगे फांसी होगे। प्रीज़जिंग इसमें स्टाटिंग से ही हो रही थी. बट कोट कंसिडर करता है कि capital punishment किस case में अवार्ट की जाए rarest of the rare category के parameter set किये हुए supreme court तक नहीं तो ये case single bullet injury murder case है that too on the non-vital part तो इसमें capital punishment अवार्ट नहीं की जा सकती अब उसको life imprisonment की है 302 में उसका क्या मतलब निकाला जाए अजीवन का क्या मतलब निकाला जाए तिल जाए तेट कोई specific line mentioned नहीं है जी कितने साल की है फिर आप कितने साल की सबस्टेट में वैसे most of the cases में 14 years होता है जी life imprisonment में 14 years होता है अच्छा 366 में 120 B में इनको अपना 5 years किया है और 302 में अपने life imprisonment के साथ 20,000 fine किया each और arms act में सिर्फ तौसिफ को 27 of the arms act में 4 years imprisonment अभी 30 दिन का आपको समय मिलेगा आपको हाइक को देखेंगे पढ़ेंगे क्या facts mention ने उसमें क्या है क्या नहीं है उसको देखने के बाद दी चार्ज भी लगा है कुछ एक्स्टा जो 20,000 रुपे का 302 में 20,000 है बाकी में 366 में 2,000 है आम सेक्ट में 2,000 है अजुरू को पहले अकुट कर दिया था कि उसके खिलाफ इतने और फारण द्रेश नहीं है क्या नहीं प्रॉस्टा इट विछ लुट की आईविटनेस नी था इसकेस का आईविटनेस जो एक थी निकिता शर्मा थी उसने कोट में एविदेंस के टाइम में भी बताया था इडिनिटिफाइए नहीं कर पाई तो इसमें आइडिंटिफिक दूसरा गन थी जो जो फायराम था उस पे फिंगरपिंट्स नहीं थे बहुत सी चीज़े थी जो अपने उने काफी डिफेस दिया था संचे के जो पाफी पूसरा जो रहा है और अब आप अब बात प्ता इए हमारा जब आप डिफेंस पर रहे थे तो आप ये यह थे तो सब्सक्राइस वान ख़ेखके जो लटकी के अक्ति भारे में ध़क्तिपला करें के जो भी है कि हुआ कि दम आपको चाहिक नहीं हैं और जब तक कारेवाई करेंगे पहईं produto करेंगे इस नहीं मुद्पनी ज्ति सेरा आप के लिए लेकर आए हैं खास मौका वो भी हर्याना सरकार की affordable housing योजना के साथ जिसके तहट आपको मिलेगी 6 लाख रुपे तक की सुविधाओं के रूप में सबसीडी जैसे की free parking, EDC, IDC free, club charges free और maintenance free और कोई hidden charges भी नहीं तो आज ही बिना देर किये अपने सपनों का घर book करें